पत्रकार गोलीकांड में पुलिस ने चौकाने वाला खुलासा किया है पत्नी के इशारे पर संपती हर्पने की मंचा से घटना को अन्जाम दिया गया था एसाइटी ने पत्नी संग उसके प्रेमी समेट चार बदमाशों को गिरफतार कर लिया है बदमाशों की निशान देही पर माउजर कार्तूस वबाइक बरामत कर लिया गया है सदर डीएसपी नुरुल हक ने बताया कि पिछले सत्रह मार्च को पत्रकार दीपक विश्व कर्मा पत्नी के साथ राजगीर से बिहार शरीप फलोट रहे थे इसी दोरान पीपल तलक के समीप बाइक सवार बदमाशों ने गोली मार दी थी तक्नी की अनुसंधान में पता चला कि उनकी पत्नी रगणी विश्व कर्मा से शादी के बाद भी शशांक नामग युवक से प्रेम प्रसंग चल रहा था बार-बार संपती लिखने का भी दबाव बना रही थी संपती हटना उसकी मनशा थी इसलिए उसने प्रेमी संग मिलकर इस घटना को अनजाम दिया उनकी पत्नी के भी यान पर लगोंने कांडद किया था हमलोगों ने कांड़ किया था को सबी भी उन्होंने आरोप लगाया था और अन्य सभी जो बिवाद थे उसके संब्ध में बिस्तिर तुरूट से अपने ब्यान में बताया है जो तक्निकी अनुसंधान थे और उनका ब्यान वो मैच कर रहा था तो घटना का सफल उत्वेदन किया गया और इसमें जो गोली मारने व पिता समीर कुमार वह नानंद सिलावगा रहने वाला है एक तीसरा आरोपी जो गिरफतार हुआ है दीपक कुमार वह इन्हों को घटना में सयुक कर रहा था उसकी गिरफतारी ने अपनी पूछतास में अपनी सनलिपता स्विकार की है और इन अपरादियों ने भी सनलिपत किया है उसको भी और जो ब्रामत हतियार है उसकी जाच जो हम लोग एकत्रित करेंगे इस परकार जो है हम लोग ने घटना का साथ दिनों के अंदर सफल प्रुवेधन किया है और लगबक अनसंधान के सभी बिंदू जो है उस पर महत्वपूर साक्ष लिया है घटना को जो पति पत्नी के बिवाद और इनकी जो पत्नी थी उसका इसमें जो एक अभियुक ससांक है इससे प्रुव से प्रेंप परसंग चल रहा था तो मुख हरूप से अभी घटना कारण बताया गया है इतने भी तथ्या हैं उस पर हम लोग अनसंधान कर रहा है इस घटना का अभी यूट्यूब चैनल बिहार टेवी को सब्सक्राइब करें और तुरत नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें